हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग एकदम बढ़िया होंगे। आज हमारे सामने खड़ी है Maruti Suzuki Wagon R. Variant की बात करें तो ये आपका vxi वेरिएंट है और फिलहाल मैं हूं nikunj motors gwalior में। यहाँ इसकी प्राइस पड़ेगी 5.99 लाख एक्स शोरूम और जाएगी 6.81 लाख ऑन रोड। शोरूम की कंप्लीट डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में दी हुई हैं। टेस्ट ड्राइव वगैरह लेनी हो तो आप यहाँ पे आके ले सकते हैं दोस्तों। तो आज की इस वीडियो में हम इसी वेरिएंट का कंप्लीट वॉक अराउंड करेंगे और ये जानने की कोशिश करेंगे कि लगभग सात लाख रुपए जब आप लगाते हैं तो आपको इस कार में क्या-क्या फीचर्स ऑफर किए जाते हैं। शुरुआत करते हैं इसके फ्रंट प्रोफाइल से। 1620 एमएम की कुल चौड़ाई के साथ ऐसी फ्रंट प्रोफाइल आपको यहाँ पे देखने को मिलती है। वहीं बीच में आप देखेंगे तो आपको क्रोम के एलिमेंट्स देखने को मिलते हैं। छोटी सी ग्रिल आपको यहाँ पे ऑफर करी जाती है। सुजुकी का लोगो है, नंबर प्लेट की पोजिशनिंग है और जो रेडिएटर ग्रिल है आपकी मैट ब्लैक फिनिश में देखने को मिलती है। कोई भी फ्रंट में आपको पार्किंग सेंसर या कैमरा वगैरह ऑफर नहीं किया जाता है। लाइट सेटअप की बात करें तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको रिफ्लेक्टर बेस्ड हेलोजन का लाइट सेटअप देखने को मिलेगा। इस वेरिएंट में कोई भी आपको डीआरएल्स वगैरह नहीं है। इंडिकेटर्स सब कुछ हेलोजन में है। बीच में आप छोटी सी क्रोम की स्ट्रिप देख पाएंगे जो इसके लुक्स को थोड़ा बहुत इन्हांस कर देती है। बाकी फॉग लैंप वगैरह आपको यहाँ पे नहीं मिलेगा, आपको बाहर से ही इंस्टॉल करवाना पड़ेगा। बात कर लीजिए इस कार के साइड प्रोफाइल की तो कुछ इस तरह की साइड प्रोफाइल ऑफर करी जाती है। 3635 एमएम की कुल लंबाई है। व्हील बेस आपको यहाँ पे 2435 एमएम का देखने को मिलता है दोस्तों। एक सौ पैंसठ एमएम का ग्राउंड क्लियरेंस। बाकी आप देखेंगे तो साइड फेंडर पे आपको यहाँ पे इंडिकेटर हेलोजन में देखने को मिलेगा। बॉडी कलर में आपको ORVMs ऑफर किए जाते हैं जिसको आप इलेक्ट्रिकली एडजस्ट कर सकते हैं। व्हील आर्चेज आपको बॉडी कलर में देखने को मिलेंगे। एमआरएफ के यहाँ पे आपको टायर्स देखने को मिलते हैं। टायर का साइज है एक सौ पैंसठ सत्तर आर चौदह। चौदह इंचेस के स्टील व्हील्स आपको ऑफर किए जाते हैं। साथ ही साथ सिल्वर कलर में आपको व्हील कैप्स भी देखने को मिलेंगी। फ्रंट में डिस्क और रियर में ड्रम ब्रेक्स ऑफर किए जाते हैं। और ये रहा आपका फ्यूल लिड। टैंक कैपेसिटी की बात करें तो 32 लीटर का फ्यूल टैंक आपको ऑफर किया जाता है। चलिए अब बात कर लेते हैं इस कार के रियर प्रोफाइल की। तो कुछ इस तरह के रियर प्रोफाइल आपको ऑफर करी जाती है। सोलह सौ पिचहत्तर एमएम की आपको यहाँ पे ऊंचाई देखने को मिलती है दोस्तों। पीछे आप देख सकते हैं क्रोम में आपको सुजुकी का लोगो देखने को मिलेगा। वैगन आर लिखा हुआ है यहाँ पे और वो भी पूरा क्रोम की स्ट्रिप है। रिवर्स पार्किंग आपको कैमरा नहीं मिलता है, दो रिवर्स पार्किंग सेंसर देखने को मिलते हैं। वाइपर डिफॉगर नहीं है आपको यहाँ पे देख लीजिए, नहीं मिलता है। ऊपर आपको हाई स्टॉप माउंट लैम्प जरूर यहाँ पे देखने को मिल जाता है दोस्तों। बाकी नीचे आपको बॉडी कलर में स्किड प्लेट और दो रिफ्लेक्टर्स ऑफर किए जाते हैं। टेल लाइट की बात करें तो कुछ इस तरह की आपको देखो टेल लाइट्स देखने को मिलेंगी जैसी आपको स्कॉर्पियो में देखने को मिलती है। टेल लाइट का पूरा सेक्शन आपको यहाँ पे हेलोजन में देखने को मिलता है और इसकी लुक्स को ना ये टेल लाइट काफी इन्हांस कर देती है। इसकी वजह से लगता है ना कार थोड़ी सी ऊंची ऊंची सी है। चलिए बात कर लेते हैं इस कार के बूट स्पेस की। तो देख लीजिए कुछ इस तरह का आपको यहाँ पे बूट स्पेस ऑफर किया जाता है। सबसे पहले देखो आपको यहाँ पे एक पार्सल ट्रे भी ऑफर करी जाती है और जिसकी क्वालिटी आपको काफी बढ़िया देखने को मिलती है। वहीं नीचे बूट स्पेस यहाँ देख लीजिए कुछ इस तरह का आपको बूट स्पेस देखने को मिलता है। 341 लीटर का बूट स्पेस ऑफर किया जाता है और काफी बढ़िया से आपको सब कुछ ढक के यहाँ पे ऑफर किया जाता है। आ, कोई भी आपको देखो यहाँ पे लैंप वगैरह तो ऐसा सच नहीं मिलता है, ग्रोसरी हुक भी वगैरह आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा।
स्पेयर टायर की बात करी जाए तो स्टील रिम में स्पेयर टायर है और चौदह इंचेस के ही आपको सेम साइज में स्पेयर टायर भी यहाँ पे देखने को मिलते हैं दोस्तों। तो चलिए इसको बंद कर लेते हैं, अब चलते हैं गाड़ी के अंदर। अंदर चल के देखते हैं वहां क्या क्या फीचर्स ऑफर किए जाते हैं। बॉडी कलर में आपको यहाँ पे डोर हैंडल्स, एक की होल देखने को मिलता है। नॉर्मल वाले आपके यहाँ पे डोर हैंडल्स देखने को मिलेंगे। डोर पैनल देख लीजिए, कंप्लीट ब्लैक डोर पैनल यहाँ पे ऑफर किया जाता है और यहाँ पे ना कुछ भी सॉफ्ट नहीं है। पावर विंडो के आपको कंट्रोल्स देखने को मिलेंगे, लॉक अनलॉक का बटन, ओ आर वी एम्स के कंट्रोल, थोड़ा सा ग्रैब हैंडल आपको देखने को मिलेगा, bottle holder, umbrella holder, speakers आपको यहाँ पे दो ऑफर किए जाते हैं दोस्तों। सिल्वर कलर में आपको ये हैंडल देखने को मिलता है गाइस। ड्राइवर सीट की बात करें तो देखिए यहाँ पे आपको केवल टिल्ट एडजस्टमेंट के साथ ड्राइवर सीट देखने को मिलेगी। फैब्रिक अपहोल्स्ट्री यहाँ पे आपको ऑफर करी जाती है और ये रहे आपके एक्सीलेटर, ब्रेक और क्लच। साथ में आपको यहाँ पे डेड पेडल भी देखने को मिल जाएगा। Engine idle start stop switch, traction off करने के लिए और हेडलाइट लेवलर के स्विच। बाकी ये रहे एसी के वेंट्स और काफी हार्ड प्लास्टिक यहाँ पे यूज किया गया है। सॉफ्ट पोर्शन आपको बहुत कम देखने को मिलेगा। इंटीरियर्स आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको डुअल टोन में बीज और ब्लैक कलर में इंटीरियर्स देखने को मिलता है और वी एक्स आई वेरिएंट है, सेकंड बेस वेरिएंट है, उसके साथ भी आप देखिए काफी बढ़िया इंटीरियर्स आपको देखने को मिलेगा। हालांकि सॉफ्ट पोर्शन आपको बिल्कुल यहाँ देखने को नहीं मिलता है। राउंड बॉटम स्टीयरिंग आपको ऑफर किया जाता है, सुजुकी का लोगो है, एयरबैग की बैजिंग है, दो एयरबैग्स ऑफर किए जाते हैं। कोई भी कंट्रोल्स आपको यहाँ देखने को नहीं मिलते हैं, केवल टिल्ट सपोर्ट के साथ यहाँ पे आपको स्टीयरिंग देखने को मिलता है दोस्तों। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपको यहाँ पे बहुत छोटा सा और क्यूट सा इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखने को मिलता है। टॉप स्पीड 180 की दिखा रखी है। वहीं नीचे आपको देख लीजिए छोटा सा एक डिजिटल डिस्प्ले भी ऑफर किया गया है, जिसमें आपको माइलेज और फ्यूल गॉज वगैरह उसी में आपको दिखाया गया दोस्तों। लेफ्ट साइड में आपको सारी वार्निंग्स देखने को मिलती है, ट्रिप वगैरह रीसेट करनी हो तो यहाँ से कर सकते हैं। ये रहे आपके हेडलाइट्स के कंट्रोल, जो कि आपको ऑटोमेटिक देखने को नहीं मिलेंगे। लेफ्ट साइड में आपके वाइपर्स के कंट्रोल, ये भी आपको ऑटोमेटिक रेन सेंसिंग नहीं मिलते हैं। ये रहे कुछ इस तरह के आपको यहाँ पे यूनिक से एसी के वेंट्स ऑफर किए जाते हैं, जो इसके ना कंसोल के साथ काफी घुल मिल से जाते हैं। देख लीजिए काफी हार्ड प्लास्टिक आपको ऑफर किया जाता है। टू इन इंटीग्रेटेड ऑडियो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। ब्लूटूथ, ऑक्स वगैरह की कनेक्टिविटी मिलेगी, लेकिन एंड्रॉइड ऑटो की कनेक्टिविटी नहीं मिलेगी। ये रहे आपके हैजार्ड की लाइट, मैनुअल एसी आपको देखने को मिलता है। सर्कुलेशन वगैरह चेंज करना हो तो यहाँ से कर सकते हैं। वोल्ट का सॉकेट और थोड़ा सा स्पेस। फाइव स्पीड आपको यहाँ पे मैनुअल गियर बॉक्स ऑफर किया जाता है। वहीं पीछे आएंगे तो थोड़ा सा स्पेस आपको देखने को मिलेगा। मैनुअल हैंड ब्रेक्स हैं, कोई भी आर्मरेस्ट वगैरह नहीं है दोस्तों। सीट्स के कुशन की बात करें तो देखिए बहुत बढ़िया कुशन है। ब्लैक और बीच कलर में आपको सीट्स भी देखने को मिलती हैं और बहुत बढ़िया फैब्रिक है। और ये कलर मुझे सबसे पसंद आया क्योंकि ये बीच कलर ब्लैक के साथ जच रहा है। कुछ इस तरह का आपको यहाँ पे ग्लव बॉक्स देखने को मिलेगा। मैनुअल आपके I R V Ms offer किए जाते हैं। केबिन लाइट आपको यहाँ पे हेलोजन में देखने को मिलती है। ड्राइवर साइड में आपको वैनिटी मिरर तो नहीं मिलेगा, लेकिन टिकट होल्डर जरूर मिलता है दोस्तों। को पैसेंजर साइड में आपको यहाँ पे वैनिटी मिरर मिलेगा, लेकिन लाइट्स वगैरह नहीं दी गई हैं। तो इस तरह का कंप्लीट आपको इंटीरियर्स यहाँ पे देखने को मिलेगा। कैसा लगा एक बार कमेंट्स में जरूर बताएगा। मुझे तो पर्सनली इंटीरियर्स इसका बहुत बढ़िया लगता है दोस्तों। चलिए अब चलते हैं सेकंड रो में, वहां के सीटिंग कंफर्ट की भी बात कर लेते हैं। इधर आपको यहाँ पे डोर हैंडल्स बॉडी कलर में ऑफर किए जाते हैं और ब्लैक कलर में कंप्लीट यहाँ पे आपको डोर पैनल देखने को मिलता है दोस्तों।
सिल्वर कलर में आपका ये डोर ओपनर देखने को मिलता है। पावर विंडो के controls, grab handle, bottle holder, umbrella holder यहाँ पे नहीं मिलेगा। स्पीकर की प्लेसमेंट है, लेकिन इसमें आपको स्पीकर दो ही मिलते हैं। आफ्टर मार्केट आप चाहें तो लगवा सकते हैं। तो दोस्तों मैंने इसकी जो सीट्स हैं एकदम पीछे कर रखी हैं, जिससे हमको थोड़ा सा अंदाजा मिल जाए कि कैसा सीटिंग कंफर्ट है। सीट सबसे पीछे होने के बावजूद भी आप आपको ना ठीक ठाक नी रूम मिल जाता है दोस्तों। जिस सेगमेंट की गाड़ी है उसके हिसाब से देखा जाए तो इसका थाई सपोर्ट भी आपको काफी बढ़िया देखने को मिलता है। सेकंड रो से देखेंगे तो डैशबोर्ड कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलेगा। बाकी ऊपर देखेंगे तो आप आपको कोई भी रीडिंग लैंप वगैरह सेकंड रो में ऑफर नहीं किया जाता है। ग्रैब हैंडल्स आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं और काफी स्टर्डी ग्रैब हैंडल्स हैं। सीट्स की बात करें तो सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट में है, दो हेडरेस्ट हैं, एडजस्टेबल नहीं है। कोई भी आर्मरेस्ट कप होल्डर आपको देखने को नहीं मिलता है दोस्तों। ये रही आपकी पार्सल ट्रे। तीनों पैसेंजर्स के लिए आपको यहाँ पे सीट बेल्ट देखने को मिलती है, आ, लेकिन आइसोफिक्स चाइल्ड माउंट आपके आपको देखने को नहीं मिलता है दोस्तों। बाकी सीटिंग कंफर्ट में आपको यहाँ पे कोई भी कमी महसूस नहीं होने वाली है और कलर कॉम्बिनेशन भी आपको बहुत प्यारा सा यहाँ पे ऑफर किया जाता है गाइज। और बाकी सेकंड रो से देखेंगे तो कुछ इस तरह का आपको कंप्लीट यहाँ पे इंटीरियर देखने को मिलेगा। और इंटीरियर मुझे पर्सनली काफ़ी पसंद आया क्योंकि ब्लैक और बीच कलर का कॉम्बिनेशन इस पे काफ़ी जच रहा है दोस्तों। कार में आपको 1200 सीसी का इंजन देखने को मिलता है। के टेन सी सीरीज का इंजन है, पैंसठ बी एच पी की पावर, 89 न्यूटन मीटर का टॉर्क निकाल के देगा। माइलेज की बात करें 24.35 के एम पी एल की माइलेज आपको ये कार प्रोवाइड करती है गाइस। तो दोस्तों ये थी आपकी Maruti Suzuki Wagon R V X I petrol manual वाला वेरिएंट। 6.81 लाख इसका Onroad Price है। आपको कार कैसी लगी कमेंट्स में जरूर बताएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा ऐसी और वीडियोस देखने के लिए। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।